अब भारत में भी रूस जैसे स्मॉल फ्लोटिंग यानि तैरने वाला न्यूकलियर प्लांट पनाया जाएगा जिससे बिजली पैदा की जाएगी वितमंत्री निर्मला सीता रवन ने बजट में इसका एलान किया है समॉदर में तैरने वाला स्मॉल न्यूकलियर प्लांट क्या है और कैसे पानी और कोईला के बिना ये बिजली पैदा करेगा माई 2020 में रूस ने पहली बार समॉदर में तैरने वाले न्यूकलियर प्लांट की तैनाती पेविक नाम के शेहर के करीब की थी इस पूरे शहर को ये नुकलियर प्लांट बिजली देता है जिसका नाम एकेडेमिक लोमोनोसोव रखा गया है जिसे बनाने में 3,000 करोड उपे खर्च हुए हैं इस जहाज में 70 करमचारी काम करते हैं इस तैरने वाले जहाज का वजन 21,500 तन लंबाई 144.4 मीटर चौड़ाई 30 मीटर उचाई 10 मीटर है इसमें 2 नुकलियर रियक्टर लगे हैं जो 300 मेगावार्ट तक विजली पैदा करते हैं नुकलियर पावर प्लांट आमतोर पर 3 तरह के होते हैं माइक्रो रियक्टर, स्मॉल मॉड्यूलर रियक्टर और जर्नल नुकलियर रियक्टर स्मॉल मॉड्यूलर रियक्टर नुकलियर प्लांट को फ्लोटिंग नुकलियर पावर प्लांट भी कह जाता है इसकी वज़ा से ही इस nuclear power plant को एक जगा से दूसरी जगा आसानी से ले जाया जा सकता है इसमें लगाये जाने वाले modular आमतोर पर बड़े nuclear power plant में लगाये जाने वाले modular की तुनला में काफी छोटे होते हैं भारत में जिस small nuclear reactor को बनाने का एलान किया गया है उसके बनाने की लागत बड़े nuclear reactor से करीब 8 गुना कम है इसके साथ ये nuclear power plant 24 गंटे लगातार काम कर सकते हैं इस reactor की खासेत यह है कि इसे समुद्र के किनारे से पहड़ी लाकी में भी देनात कर सकते हैं जिसे भारत को कई जगहों पर फाइदा होगा भारत में बिजली पैदा करने के चार प्रमुकसाधन है कोईला, पानी के डैम, सोलर एनरजी और विंड एनरजी इन सभी माध्यमों से बिजली पैदा करने की लागत काफी ज़ादा है साथ ही इन से परियावरण में कारवन भी ज़ादा निकलता है स्मॉल निकलियर पावर प्लांट की खासे दिये है कि यूरेनियम का स्तिमाल कर इसमें से बिजली पैदा की जाती है इस तरह से बिजली पैदा करने में लागत कम और प्रोडक्शन ज़ादा होता है नुकलियर पावर प्लान्ट में इस्तंमाल किये जाने वाला युरिनियम काफी पावर्फुल होता है ये इतना ताकतवर होता है कि अगर ये पानी के किसी पाईप से गुजरे तो पाईप का पानी खौलने लगता है इसे भाब बनती है जिसका इस्तिमाल ही बिजली पावर प्लांट के टर्वाइन को घुमानी के लिए किया जाता है इस तरह बिजली तयार होती है बजट में जिस स्मॉल नुकलियर प्लांट को लगानी की बात कही गई है वो 300 मेगावाट तक बिजली पैदा भरेगा भारत चार बड़ी वज़ाओं के चलते बड़े नुकलियर पावर प्लांट की जगाद छोटे नुकलियर पावर प्लांट लगाना चाहता है पहला कारण दुनिया भर के देश भारत पर जीरो कारवन इमिशन और कम कोईला इस्तिमाल करने के लिए दबाब बना रहे हैं भी लगाया जा सकता है और चौथा कारण दोहजर पचास तक भारत में विजली की मांग असी से देड़ सो परसेंट तक बढ़ने का अनुमान है SMR एक ऐसा प्लांट है जिसके जरीए हर शहर अपने लिए विजली पैदा कर सकती है